नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कार्तिक मास शुक्ल पक्ष अष्टमी को सुनने जाने वाली Gopashtami व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। तो चलो कथा शुरू करते हैं। प्राचीन काल में एक बार बाल गोपाल भगवान कृष्ण जब छह साल के थे तो माँ यशोदा से कहने लगे कि माँ, अब मैं बड़ा हो गया हूँ और अब मैं बछड़े चराने नहीं जाऊंगा, मैं गौ माता के साथ जाऊंगा। इस पर यशोदा ने बात नंद बाबा पर टालते हुए कहा कि अच्छा ठीक है, लेकिन एक बार बाबा से पूछ तो लो। इस पर भगवान कृष्ण जाकर नंद बाबा से कहने लगे कि अब मैं बछड़े नहीं बल्कि गाय चराने जाया करूंगा। नंद बाबा ने उन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन बाल गोपाल के हठ के आगे उनकी एक न चली। फिर नंद बाबा ने कृष्ण से कहा कि ठीक है, तो पहले जाकर पंडित जी को बुला लाओ ताकि उनसे गौ चारण के लिए शुभ मुहूर्त का पता लगाया जा सके। ये सुनकर बाल गोपाल दौड़ते हुए पंडित जी के पास पहुंचे और एक सांस में उनसे कह डाला कि पंडित जी, आपको नंद बाबा ने गौ चारण का मुहूर्त देखने के लिए बुलाया है। आप आज ही शुभ मुहूर्त बताना तो मैं आपको खूब ढेर सारा मक्खन दूंगा। पंडित जी नंद बाबा के पास पहुंचे और पंचांग देखकर उसी दिन को गौ चारण के लिए शुभ मुहूर्त बता दिया और साथ ही यह भी कह दिया कि आज के बाद से एक साल तक गौ चारण के लिए कोई भी मुहूर्त शुभ नहीं है। नंद बाबा ने पंडित जी की बात पर विचार करते हुए बाल गोपाल को गौ चारण की आज्ञा दे दी। भगवान दिन उसी दिन से गाय चराने जाने लगे। जिस दिन से बाल गोपाल ने गौ चारण आरंभ किया था, उस दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी थी। भगवान द्वारा उस दिन गाय चराना आरंभ करने की वजह से इसे Gopashtami कहा गया। Gopashtami पूजन विधि। इस दिन बछड़े सहित गाय का पूजन करने का विधान है। इस दिन प्रातःकाल उठकर नित्य कर्म से निवृत्त होकर स्नान करते हैं। प्रातःकाल ही गौओं और उनके बछड़ों को भी स्नान कराया जाता है। गौ माता के अंगों में मेहंदी, रोली, हल्दी आदि के थापे लगाए जाते हैं। गायों को सजाया जाता है। प्रातःकाल ही धूप, दीप, पुष्प, अक्षत, रोली, गुड़, जलेबी, वस्त्र और जल से गौ माता की पूजा की जाती है और आरती उतरी जाती है। पूजन के बाद गौ ग्रास निकाला जाता है। गौ माता की परिक्रमा की जाती है। परिक्रमा के बाद गायों के साथ कुछ दूर तक चला जाता है। Gopashtami का महत्व। गौ और ग्वालों की पूजा को समर्पित Gopashtami आज मनाई जा रही है। हमारे हिंदू धर्म तथा शास्त्रों में गाय को सभी प्राणियों की माता कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि गाय की देह में समस्त देवी देवता वास करते हैं। माना जाता है कि जो व्यक्ति सुबह स्नान कर गौ माता को स्पर्श करता है, वह सभी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है। गायों का समूह जहां बैठकर आराम से सांस लेता है, उस जगह से सभी पाप खत्म हो जाते हैं।
गाय को चारा खिलाने पर बहुत पुण्य मिलता है। यह पुण्य हवन या यज्ञ करने के समान होता है। जिस घर में सभी सदस्यों के भोजन करने से पहले गाय के लिए खाना निकाला जाता है, उस परिवार में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती है। Gopashtami के दिन गाय माता की पूजा करने से भगवान श्री कृष्ण की कृपा मिलती है और सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। Gopashtami के दिन गाय माता से जुड़े कुछ और लाभ ये रहे। Gopashtami के दिन गाय माता को शुद्ध जल से स्नान कराकर, फूल माला और नए वस्त्र पहनाकर, रोली चंदन का तिलक लगाने से गौ माता का आशीर्वाद मिलता है। Gopashtami के दिन गाय माता को फल, मिठाई, आटे गुड़ की भेली, पकवान आदि खिलाने से और धूप दीप जलाकर आरती करने से भगवान श्री कृष्ण और गौ माता का आशीर्वाद मिलता है। शास्त्रों में कहा जाता है कि जो व्यक्ति इस दिन गायों को भोजन खिलाता है, उनकी सेवा करता है और सायंकाल में गायों का पंचोपचार विधि से पूजन करता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। Gopashtami के दिन गौशाला के लिए दान करने और गायों की रक्षा के लिए प्रयत्न करने से Gopashtami का पर्व सार्थक होता है। ऐसी मान्यता है कि Gopashtami के दिन गाय के नीचे से निकलने वालों को पुण्य मिलता है। Gopashtami के दिन गाय की पूजा करने का तरीका, सुबह उठकर स्नान करके गाय के चरणों को छूना चाहिए। गाय को नहलाकर तैयार करें और उसका श्रृंगार करें। गाय के पैरों में घुंघरू बांधें और कई तरह के आभूषण पहनाएं। गाय के सींगों पर चुनरी बांधें। गाय को मेहंदी, हल्दी, रोली वगैरह से सजाएं। धूप बत्ती और फूलों से पूजा करें। गाय को गोग्रास खिलाएं और उसकी परिक्रमा करें। शाम को जब गाय घर लौटे तो उनकी पूजा करें और उन्हें भोजन कराएं। गाय को हरा चारा, हरा मटर और गुड़ खिलाएं। अगर आपके घर गाय नहीं है तो आप गौशाला जाकर भी गाय की पूजा कर सकते हैं। गौशाला में गाय को खाना खिलाएं और सामान दान करें। मान्यता है कि Gopashtami की शाम को गाय की पूजा करने से सुख, समृद्धि और सौभाग्य मिलता है। बोलो गौ माता की जय। दोस्तों, इस प्रकार हमारी Gopashtami की व्रत कथा संपन्न हुई। दोस्तों, इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दें, जिससे वह भी यह कथा सुन लेवे। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में भगवान कृष्ण की जय अवश्य लिखें। धन्यवाद।